जय माता दी दोस्तों, जैसे कि नवरात्रे चल रहे हैं और बहुत से लोगों के व्रत चल रहे होंगे, तो हमें व्रत में एक ऐसी रेसिपी चाहिए होती है जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट हो और जो कम समय और कम सामान में बन जाए। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी ही रेसिपी लेके आई हूँ जिसको बनाना तो थोड़ा आसान है ही, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट है और सबसे बढ़िया बात यह है कि आप इसको चार पाँच दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं। जब आपका दिल करे निकालिए, हल्का सा सेकिए, शैलो फ्राई कीजिए और खा लीजिए। तो चलिए हम अपनी रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो को थोड़ा ध्यान से एंड तक पूरा देखिएगा ताकि कोई स्टेप मिस ना हो जाए और आपकी रेसिपी परफेक्ट बने। तो सबसे पहले हम लेंगे सामक के चावल। ये मार्केट में बहुत इजीली मिल जाते हैं, सिर्फ छोटे छोटे दानेदार होते हैं। एक कप या कटोरी से किसी से भी नाप बना लीजिए, तो नाप के एक कप ले लीजिए और इसको ग्राइंड करके इसका हम पाउडर बना लेंगे, यानी कि इसका आटा बना लेंगे। ये देखिए सेम नाप से इसको ग्राइंड कर ले तो इस तरह का आटा बन जाएगा। ये देखिए ये एक कप मेजरिंग कप जो होता है, इसमें जो भी चीज़ हम लेते हैं, चाहे चावल हो चाहे आटा हो, वो एक कटोरी के बराबर है, यानी कि डेढ़ सौ ग्राम होता है मेज़रमेंट से। तो आप किसी भी घर की कटोरी से अगर मेजरिंग कप ना हो तो नाप बना लीजिए। ये मैंने आपको करके दिखाया क्योंकि कई बार लोग पूछते हैं कि मेजरिंग कप का जो नाप है वो हमारी कटोरी से कितना होगा। इसके बाद हम एक उबला हुआ आलू ले लेंगे, इसको छील के हम घिस लेंगे ताकि आलू में कोई भी लम्स ना रहे। आप चाहें तो कच्चा आलू भी ले सकते हैं, कच्चे आलू को भी लेके घिस लेंगे। कच्चे आलू को रेसिपी में कैसे यूज़ करना है ये भी मैं आपको आगे बताऊंगी। अब एक पैन को हम लो मीडियम फ्लेम पे गरम करेंगे। उसमें दो टेबल स्पून के करीब ऑयल डाल दीजिए। ऑयल जब थोड़ा गर्म हो जाए तो उसमें वन टीस्पून जीरा डाल दीजिए और वन टीस्पून ही उसमें हम अदरक घिस के डाल देंगे। जीरा और अदरक को चार पाँच सेकंड गरम तेल में थोड़ा सा सौते कर लेंगे और फिर हम इसमें डाल देंगे दो हरी मिर्च या लाल मिर्च। जितना तीखा खाना आप पसंद करते हैं उतनी ही मिर्च डालिए, कम भी डाल सकते हैं ज़्यादा भी। और फिर उसको भी हल्का सा ऑयल में मिक्स कर लीजिए। जब मिर्च भी थोड़ा भुन जाएगी तब हम इसमें डालेंगे दो टीस्पून के करीब नारियल का बुरादा। अगर नारियल का बुरादा अवेलेबल ना हो तो आप जो गोला होता है घर में उसको घिस कर भी डाल सकते हैं, सूखा नारियल जो होता है। नारियल के बुरादे को भी हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। इनमें से जो भी चीज़ अगर आप व्रत में नहीं खाते हैं तो वो चीज़ आप डालना स्किप कर सकते हैं। बुरादे को बहुत ज़्यादा नहीं भुनना, बिल्कुल हल्का सा जब ये गोल्डन सा ब्राउन सा हो जाए तभी भुनना है। आप चाहे तो इसमें करी लीव्स भी डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाली क्योंकि मैं व्रत में नहीं खाती हूँ। अब हम इसमें दो कप पानी डाल देंगे। जितना हमने समा का आटा लिया था ना, समा के चावल का, उससे डबल पानी, यानी कि दो कप पानी डाल लेंगे। अच्छा, अगर आप कच्चा आलू यूज़ कर रहे हैं ना घिस के, तो इसी समय पानी के साथ उस आलू को डाल दीजिए और उबलने दीजिए थोड़ी सी देर के लिए ताकि वो इसमें पक जाए। और अगर उबला हुआ आलू ले रहे हैं तो उसको हम बाद में डालेंगे, ये ध्यान रखिएगा। अगर कच्चा आलू ले रहे हैं तो उसको इस समय पानी के साथ ही डाल के थोड़ा उबाल लीजिए। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। इसमें मैंने अभी थ्री फोर टी स्पून के करीब नमक डाला है। नमक को पानी में हिला मिला के अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब पानी थोड़ा उबलने लगेगा, अच्छे से थोड़ी बॉईल आ जाएगी, तब हम इसमें अपना जो समा के चावल का आटा था ना वो डाल देंगे और उसको जल्दी जल्दी मिलाएंगे। जैसे हम उपमा बनाते हैं, लम्स ना पड़ने पाए तो उसको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। आंच को थोड़ा सा धीरे कर देंगे ताकि एकदम से गरम गरम पानी में ना गांठें पड़ जाती हैं आटे की। और यहीं पर आप अपना उबला हुआ आलू जो हमने घिस के रखा था आटे के साथ ही डाल देंगे और दोनों को पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत अच्छे से बाइंडिंग बन जाएगी इसकी, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। देखिए इस तरह से पलटे से दबा दबा कर अगर कोई लंप बन रहा है तो उसको तोड़ दीजिए और आंच को धीमे ही रखिए, इस तरह से मिक्स होता जाएगा। एक चीज़ मैं भूल गई, इसमें हरा धनिया डालना, तो मैं अब डाल दूँगी। हरा धनिया को आप पानी में डाल देंगे तो भी अच्छे से मिक्स हो जाएगा और कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर अभी भी डाल देंगे तो अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए आटे में। तो हरा धनिया डाल दीजिए, आप कम ज़्यादा जैसा भी पसंद करते हैं। तो दो टेबल स्पून के करीब हरा धनिया डाला मैंने, इसको भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। देखिए धीरे धीरे अब वो बॉटम छोड़ने लगा है आटा, यानी कि बाइंडिंग अच्छी होती जा रही है। और अगर आपको फिर भी लग रहा है थोड़े लम्प्स हैं तो मैशर से मैश कर लीजिए आटे को पैन के अंदर ही। ये देखिए आटा बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है और जो मैशर में जो आटा लग गया उसको चम्मच से छुड़ा लीजिए। और अब हम इसको वापस अपने पलटे से हिलाएंगे। बहुत ही अच्छा डो टाइप कंसिस्टेंसी इसकी बन गई है। और अब इसको हम ठंडा होने के लिए अलग से एक सेपरेट बर्तन में इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे। ये देखिए कितना अच्छा आटा हो गया हमारा। अपने नाश्ते को और स्पाइसी बनाने के लिए इसमें एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दीजिए एंड में और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। पहले मैंने इसलिए नहीं डाला क्योंकि बिल्कुल वो आटे में मैश होकर उसका सारा टेक्सचर और कलर चला जाता है। तो एक चम्मच चिली फ्लेक्स डाल दीजिए, टोटली ऑप्शनल है, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी पसंद नहीं तो आप मत डालिए। और अब इस आटे को हम एक सेपरेट बर्तन में ट्रांसफ़र कर देंगे। अभी आटा बहुत गर्म है इसलिए इसमें हाथ मत डालिएगा, नहीं तो हाथ जल जाएंगे। इसको।